बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, today our lecture is about mitosis. Last lecture में हम Mitosis को डिस्कस कर रहे थे। फर्स्ट फेज़ प्रोफेज़ को हमने पढ़ा था। चलते हैं इसको मज़ीद कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। लास्ट टाइम प्रोफेज़ के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। प्रोफेज़ के बारे में हमने पढ़ा, ये सेल डिवीजन की Mitosis की फर्स्ट फेज़ है जिसको प्रोफेज़ बोला जाता है। हमने बोला प्रोफेज़ के अंदर सेल का न्यूक्लियस ख़त्म हो जाता है, न्यूक्लियर इन्वेलप डिसअपियर हो जाता है और न्यूक्लियोलस जो कि डार्क स्पॉट है न्यूक्लियस के अंदर वो भी ख़त्म हो जाता है। और जो क्रोमाटिन है, जो loosely attach thread like structure है, वो क्रोमोसोम में तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। सेंट्रियोल डुप्लीकेट करते हैं, एक से दो बन जाते हैं। सेंट्रियोल से दो बारीक बारीक धागानुमा स्ट्रक्चर्स निकलते हैं और वो क्रोमोसोम्स को जो पहले क्रोमाटिन थे अरेंज करते हैं एक तरतीब के साथ। स्पिंडल फाइबर्स दो तरह के होते हैं, एक को काइनेटोकोर फाइबर कहते हैं और एक को नॉन काइनेटोकोर फाइबर का नाम दिया जाता है। और इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को कलेक्टिवली माइटोटिक स्पिंडल बोला जाता है। अब हम फर्दर इसको कंटिन्यू करते हैं और आगे की तरफ मूव मूव करते हैं। अगले फेज़ को आज हम डिस्कस करते हैं, ठीक है, जिसका नाम है मेटाफेज़। इसको मेटाफेज़ इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस फेज़ में सेल के बिल्कुल सेंटर में आकर के क्रोमोसोम्स अरेंज हो जाते हैं, अलाइन हो जाते हैं, तरतीब पा जाते हैं, ठीक है। और जो स्पिंडल फाइबर्स हैं वो क्रोमोसोम को बिल्कुल सेंटर प्लेट पे अरेंज कर देते हैं और इस प्लेट को हम मेटाफेज़ प्ले, प्लेट का नाम भी देते हैं। इस वजह से इस फेज़ को मेटाफेज़ भी कहा जाता है, ठीक है। यानी कि वो फेज़ जिसके दौरान क्रोमोसोम सेल के बिल्कुल सेंटर में अरेंज हो जाते हैं मेटाफेज़ प्लेट के अलोंग। स्टूडेंट, नेक्स्ट फेज़ में क्या चेंजेस आती हैं इसको समझने के लिए हम लोग फर्दर पॉइंट को डिस्कस करते हैं जिसका नाम है एनाफेज़, ठीक है। एनाफेज़ के दौरान सेल के अंदर जो क्रोमोसोम बिल्कुल सेंटर में अरेंज थे वो अपोजिट पोल्स की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं। और इसमें होता यह है कि दोनों तरफ के सेंट्रियोल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, शॉर्ट हो जाते हैं, सुकड़ जाते हैं, जिसकी वजह से क्रोमोसोम सेंटर से बिल्कुल डिटैच हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। और क्रोमोसोम के क्रोमेटिड एक दूसरे से अलग होने के बाद वो सिस्टर क्रोमेटिड्स कहलाते हैं। यहाँ पर क्रोमोसोम्स जब ऑपोजिट पोल्स की तरफ मूव करते हैं तो क्रोमोसोम्स की डिवीजन मुकम्मल होती है। क्रोमोसोम बेसिकली क्या है, हेरिडिटरी मटेरियल है, ये वरासती मादा है जो खसूसियात को एक नस्ल से अगली नस्ल में मुंतकिल करता है। स्टूडेंट्स, इसके बाद सेल अगले मरहले में दाखिल होता है जिसको टीलोफेज़ बोला जाता है। टीलोफेज़ के अंदर बिल्कुल वो सब उलट उलट काम होते हैं, उससे अपोजिट होते हैं जो कि मेटाफेज़ के अंदर हुए थे। हमने पढ़ा प्रो सॉरी प्रोफेज़ के अंदर हुए थे, ठीक है। हमने पढ़ा प्रोफेज़ के अंदर न्यूक्लियस ख़त्म हो जाता है, न्यूक्लियस के न्यूक्लियर इन्वेलप के साथ उसके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो ख़त्म हो जाती है, स्प्रेड हो जाती है, ठीक है, फैल जाती है, क्रोमाटिन क्रोमोसोम में तब्दील हो जाते हैं, न्यूक्लियोलस ख़त्म हो जाता है, स्पिंडल फाइबर्स बन जाते हैं सेंट्रियोल के डुप्लीकेट होने के बाद। यहाँ पर जैसे ही सेल टीलोफेज में दाखिल होता है तो सब कुछ रिवर्स हो जाता है, ठीक है, दोबारा से न्यूक्लियर इन्वेलप बन जाता है, न्यूक्लियोलस बन जाता है, दोबारा से क्रोमोसोम क्रोमाटिन में तब्दील हो जाता है और जो सेंट्रियोल डुप्लीकेट हुए थे वो अपोजिट पोल्स की तरफ मूव कर जाते हैं। इसलिए टीलोफेज को हम रिवर्स ऑफ प्रोफेज का नाम भी देते हैं, यानी कि ये बिल्कुल प्रोफेज से ऑपोजिट चीज़ें इसमें होती हैं, ठीक है स्टूडेंट। इसके बाद जब हम सेल के न्यूक्लियस की तकसीम मुकम्मल कर लेते हैं तो अगले मरहले में सेल का साइटोप्लाज्म भी सेपरेट हो जाता है, ठीक है, तकसीम हो जाता है। इसको हम साइटोकाइनेसिस बोलते हैं। ये दो अल्फाज का मजमुआ है, साइटोप्लाज्म से साइटो है और काइनेसिस से ब्रेकडाउन है, यानी कि वो फेज़ जिसके दौरान सेल का साइटोप्लाज्म दो इक्वल पोर्शन में, दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाता है। साइटोकाइनेसिस को स्टडी किया जाए तो ये अमल पौधों में अलग तरीके से होता है, जानवरों के अंदर अलग तरीके से होता है। प्लांट सेल के अंदर साइटोकाइनेसिस के अंदर क्या डिफरेंस है और एनिमल्स के अंदर साइटोकाइनेसिस में क्या डिफरेंस है, स्टूडेंट इसकी डिटेल को समझने के लिए हम लोग फर्दर मूव करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, एनिमल्स के अंदर क्या होता है, साइटोकाइनेसिस के दौरान क्लीवेज फरो बनती है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, अंदर की तरफ सेल मेम्ब्रेन ट्विंच होती है, दबती है और दबते दबते यहाँ तक कि पहुँच जाती है कि ऊपर और नीचे से आ कर के सेल मेम्ब्रेन आपस में मिल जाती है। नतीजे के तौर पे एक सेल का साइटोप्लाज्म दो में तब्दील हो जाता है और साइटोप्लाज्म की तकसीम के साथ ही एक सेल दो सेल के अंदर डिवाइड हो जाता है, ठीक है। हमें पता है न्यूक्लियस ऑलरेडी डिवाइड हो चुका है। पिछले फेज़ में हमने पढ़ा है कि प्रोफेज़ के दौरान, मेटाफेज़ के दौरान, एनाफेज़ के दौरान जो चेंजेस आई और टीलोफेज़ के एंड पर न्यूक्लियस मुकम्मल तौर पर डिवाइड हो गया। अब हम पढ़ रहे हैं साइटोकाइनेसिस के बारे में। जब प्लांट सेल में साइटोकाइनेसिस हो जाएगी, क्लीवेज फरो बन जाएगी, ऊपर और नीचे से सेल मेम्ब्रेन आपस में मिल जाएगी, नतीजा ये होगा कि एक सेल दो सेल्स में डिवाइड हो जाएगा। सॉरी, ये एनिमल सेल्स की बात कर रहे थे। अब हम बात करते हैं प्लांट सेल्स में, ठीक है। इसमें जो डिवाइड होने का अमल है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। वो फ़र्क ये है कि प्लांट्स में बिल्कुल साइटोप्लाज्म के सेंटर में एक प्लेट बनती है जिसको फ्रेगमोप्लास्ट का नाम दिया जाता है। स्टूडेंट्स, फ्रेगमोप्लास्ट एक प्लेट है जो बिल्कुल उसी जगह पर बनती है जहाँ पे मेटाफेज प्लेट बनी थी, ठीक है। इसके बनने का अमल कैसे पॉसिबल होता है, सेल के अंदर वेसिकल्स मूव करते हैं गोल्जी ऑपरेटर से और साइटोप्लाज्म के बिल्कुल सेंटर में आ जाते हैं और यूँ करके आपस में फ्यूज़ कर जाते हैं, ठीक है। इस तरह से फ्यूज़ करते हैं कि ऊपर और नीचे से ये सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल को टच कर लेते हैं, ठीक है, और दोनों तरफ की साइटोप्लाज्म डिवाइड हो जाती है, ठीक है। दोनों तरफ का सेल साइटोप्लाज्म जब डिवाइड हो जाता है और साइटोप्लाज्म के नती डिवाइड होने के नतीजे में ये प्लांट सेल जो है एक सिंगल वो दो सेल में डिवाइड हो जाता है। यहाँ पर जो डिवाइडिंग बाउंड्री है, जो प्लेट बनती है डिवाइड करने वाली, इसे फ्रेगमोप्लास्ट का नाम दिया जाता है। ये साइटोकाइनेसिस का अमल है जो पौधों के अंदर फ्रेगमोप्लास्ट के ज़रिए मुमकिन हो पाता है और यहाँ पहुँच कर सेल की डिवीजन ख़त्म होती है।
जिसको हम Mitosis का नाम देते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम इसको समराइज़ करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जब अभी तक हमने प्रोफेज के बाद आने वाली चेंजेस को पढ़ा, मेटाफेज को पढ़ा, एनाफेज को पढ़ा, टीलोफेज को पढ़ा और साइटोकाइनेसिस को पढ़ा। हम पढ़ चुके हैं कि सेल के अंदर वो तब्दीली जिसके अंदर जिससे गुजर कर सेल नौ नए सेल बनाता है, वो सेल किस तरह के होते हैं, उनके अंदर क्रोमोसोम नंबर पेरेंट्स के जितने ही होते हैं। इस नंबर को, इस सेल डिवीजन को Mitosis का नाम दिया जाता है। हमने पढ़ा प्रोफेज के दौरान न्यूक्लियस ख़त्म हो जाता है, न्यूक्लियोलस भी ख़त्म हो जाता है, न्यूक्लियर इन्वेलप डिसअपियर हो जाता है, सेंट्रियोल डुप्लीकेट कर जाती है, उनसे स्पिंडल फाइबर्स के धागे निकलते हैं और क्रोमाटिन क्रोमोसोम में तब्दील हो जाता है। हमने पढ़ा सेल मेटाफेज में दाखिल होता है, जिस दौरान में क्रोमोसोम सेल के बिल्कुल सेंटर में अलाइन हो जाते हैं और अरेंज हो जाते हैं, ठीक है। इस प्लेट को हम मेटाफेज प्लेट का नाम देते हैं। तीसरे मरहले के अंदर मेटाफेज से गुजरकर सेल एनाफेज में आता है। एनाफेज में पहुंचकर दोनों तरफ के स्पिंडल फाइबर्स सुकड़ते हैं और क्रोमोसोम्स के क्रोमेटिड एक दूसरे ऐसे डिटैच हो जाते हैं। चौथे मरहले के अंदर टीलोफेज में वो सब रिवर्स काम होते हैं जो कि प्रोफेज में हुए थे, ठीक है। प्रोफेज के मुकाबले में वो सारे ऑपोजिट काम टीलोफेज में होते हैं। न्यूक्लियस दोबारा से बन जाता है, न्यूक्लियर इन्वेलप दोबारा बन जाता है, न्यूक्लियोलस दोबारा अपीयर हो जाता है, क्रोमोसोम दोबारा क्रोमाटिन में तब्दील हो जाता है और उसके बाद न्यूक्लियस की तकसीम मुकम्मल हो जाती है। जब न्यूक्लियस की तकसीम मुकम्मल हो जाती है, हमने पढ़ा उसके बाद साइटोप्लाज्म की तकसीम होती है। साइटोप्लाज्म की डिवीजन को साइटोकाइनेसिस बोला जाता है, जो कि प्लांट में और एनिमल में डिफरेंट तरीक़ों से होती है। प्लांट्स का जिक्र किया हमने। प्लांट्स के अंदर जो सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर गोल्जी वेसिकल्स आते हैं, सेंटर में अरेंज होते हैं, फ्यूज़ करते हैं और ऊपर और नीचे से आकर मिल जाते हैं और सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन आपस में डिवाइड हो जाती हैं, तो सेल की डिवीजन मुकम्मल हो जाती है। जबकि इसके बरक्स एनिमल सेल के अंदर क्या होता है, क्लीवेज फरो बनती है, सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ पिंच करती है और ऊपर और नीचे से आप आकर के आपस में मिल जाती है और सेल की साइटोप्लाज्म की डिवीजन मुकम्मल हो जाती है। ये फ़र्क है साइटोकाइनेसिस का जो प्लांट सेल्स में और एनिमल सेल्स में मौजूद होता है। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स नाउ हम डिस्कस करेंगे Significance Of Mitosis, ठीक है। हमने पूरा लेक्चर डिस्कस किया है Mitosis का, ठीक है, और हमने इसमें ये देखा था कि सेल किन चेंजेस से होता हुआ आ, जो है ना वो डिवाइड करता है ख़ुद को, ठीक है। आज इस हमने देखना है कि अब इस अमल से क्या फ़ायदा है, उसको हम डिटेल से देखते हैं, ठीक है, इसकी Significance को। Significance Of Mitosis का टॉपिक समझने से पहले पहले आप थोड़ी सी पिछली चीज़ें रिकॉल करें। हाँ, कि हमने पढ़ा था कि Mitosis के अमल से गुजर कर एक सेल अपने सेल अपने जैसे दो सेल बनाता है। उसका फ़ायदा ये है कि सेल की डुप्लीकेशन हो जाती है और क्या फ़ायदे हैं वो हम डिस्कस करते हैं। लेकिन पहले देखें कि हमने पढ़ा कि Mitosis के अमल में दो मेजर फेजेस होती हैं, एक को इंटरफेस कहते हैं, एक को माइटोटिक फेज़ कहते हैं। इंटरफेस में जी वन फेज़ होती है, एस फेज़ होती है, जी टू फेज़ होती है, ठीक है।
स्टूडेंट्स, इन फेजेस से गुजरकर एक सेल अपने आप को डिवीजन के लिए तैयार कर लेता है। अब जब सेल डिवीजन के लिए तैयार हो जाता है तो अगले मरहले में Mitosis में एंटर हो जाता है। Mitosis की फर्दर टू फेजेस है, एक को कैरियोकाइनेसिस कहा जाता है, एक को साइटोकाइनेसिस कहा जाता है। अब स्टूडेंट्स, कैरियोकाइनेसिस में सेल का न्यूक्लियस डिवाइड करता है और साइटोकाइनेसिस में सेल का साइटोप्लाज्म डिवाइड करता है। न्यूक्लियस के डिवीजन के लिए कैरियोकाइनेसिस में फर्दर फोर फेजेस हैं। इन चार फेजेस से सेल जब गुजरता है स्टेप बाय स्टेप तो उसका न्यूक्लियस एक से दो बराबर हिस्सों में डिवाइड हो जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इस तकसीम के बाद साइटोप्लाज्म की तकसीम की बारी आती है और साइटोप्लाज्म की तकसीम को साइटोकाइनेसिस बोला जाता है। हमने पढ़ा साइटोकाइनेसिस प्लांट्स में डिफरेंट तरीके से होती है और एनिमल्स में डिफरेंट तरीके से होती है। प्लांट्स के अंदर हमने डिस्कस किया कि फ्रेगमोप्लास्ट बनती है, ये एक डिवीजन प्लेट है जो कि गोल्जी वेसिकल्स के सेल के साइटोप्लाज्म में सेंटर में इकट्ठा होने से, फ्यूज़ होने से बनती है। ठीक है, हमने पढ़ा एनिमल्स के अंदर क्लीवेज फरो बनती है, सेल मेम्ब्रेन अंदर की तरफ पिंच करती है और ऊपर और नीचे से आकर के आपस में मिल जाती है और एनिमल सेल का साइटोप्लाज्म भी डिवाइड हो जाता है। स्टूडेंट, ये Mitosis का पूरा का प्रोसीजर पढ़ने के बाद अब हम मूव करते हैं Significance Of Mitosis की तरफ। ठीक है, देखते हैं सबसे पहले जो Significance है वो है मेंटेनेंस ऑफ क्रोमोसोम्स। इसका क्या मतलब है स्टूडेंट्स? इसका मतलब ये है Mitosis की सेल डिवीजन से जब एक सेल की तकसीम से दो सेल जब वजूद में आते हैं, उन दोनों में क्रोमोसोम्स की तादाद सेम आइडेंटिकल पेरेंट जैसी होती है। ठीक है, नंबर टू, उनमें क्रोमोसोम की कंपोजिशन में कोई चेंज नहीं आता, सिर्फ वही कंपोजिशन होती है जो कि पेरेंट सेल के अंदर क्रोमोसोम की ऑलरेडी प्रेजेंट थी। सेल रिप्लेसमेंट, स्टूडेंट्स आपके इल्म में होना चाहिए कि हमारी बॉडी में हज़ारों नहीं, सैकड़ों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि अरबों खरबों की तादाद में सेल्स मौजूद हैं। इतनी बड़ी तादाद में सेल्स मौजूद हैं और बहुत बड़ी तादाद ऐसी भी है जो कि ख़त्म होती रहती है, डिस्कार्ड होती रहती है और उसकी जगह लेने के लिए नए सेल्स बनते रहते हैं। नए सेल्स पुराने ख़राब या नकारा सेल्स की जगह वजूद में आते हैं। नए सेल्स बनने का अमल Mitosis के ज़रिए से होता है और Mitosis जो है ना हेल्पफुल होता है सेल को रिप्लेस करवाने के लिए। ठीक है स्टूडेंट, स्किन सेल्स हैं, ख़ास किस्म के स्किन सेल्स होते हैं जिनमें Mitosis होती है और जो डैमेज सेल्स हैं, स्लग ऑफ सेल्स हैं, ख़राब या नकारा सेल्स हैं, उनकी जगह स्किन के नए सेल्स बनते हैं और वो Mitosis के अमल के ज़रिए से बनते हैं। नंबर टू, डाइजेस्टिव ट्रैक, आपकी खुराक को हज़म करने का जो पूरा ऑर्गन सिस्टम है उसके ख़ास सेल्स रिप्लेस होते हैं, पुराने सेल्स नकारा हो जाते हैं और उनकी जगह पे नए सेल्स ले लेते हैं। ठीक है, नंबर तीन, रेड ब्लड सेल्स। आप लोग नाइन्थ क्लास में आगे आने वाले लेक्चर्स में ये पढ़ेंगे कि रेड ब्लड सेल्स की एज बहुत कम होती है। अपनी एज कंप्लीट करने के बाद रेड ब्लड सेल डेड हो जाते हैं और उनकी जगह पर नए रेड ब्लड सेल्स बनते रहते हैं।
नए रेड ब्लड सेल बनने का अमल भी Mitosis के ही ज़रिए मुमकिन हो पाता है, ठीक है। नंबर थ्री, रीजनरेशन। री का मतलब दोबारा, जनरेशन का मतलब जनरेट करना, पैदा करना, प्रोड्यूस करना, ठीक है। स्टूडेंट्स, किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी का कोई पार्ट डैमेज हो जाए, नकारा हो जाए, ख़राब हो जाए, ख़त्म हो जाए या डेड हो जाए, उसकी जगह नया पार्ट भी बन जाता है। इस सलाहियत को, इस कैपेसिटी को, इस एबिलिटी को रीजनरेशन का नाम दिया जाता है। अब दो एग्जांपल्स हम डिस्कस करते हैं ताकि समझने में आसानी हो। नंबर वन इज़ लीजर्ड, छिपकली। आपने कभी यकीनन देखा होगा कि छिपकली की दुम कट जाती है और कटी दुम दोबारा से बन जाती है। ये सेल रीजनरेशन है। उसके बाद स्टार फिश, ठीक है। स्टार फिश एक एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है और इसके आर्म्स होते हैं, बाजू होते हैं। कोई एक बाजू हादसाती तौर पर एक्सीडेंटली कट जाए तो उसकी जगह नया बाजू बन जाता है। इस एबिलिटी को भी रीजनरेशन एबिलिटी बोलते हैं और इस अमल में भी Mitosis हेल्प करती है। स्टूडेंट्स, अब हम चलते हैं मज़ीद Significance पॉइंट को समझने के लिए। देखें students, growth and development. Students, आपके सामने एक डायग्राम है, इसमें यह समझाने की कोशिश की गई है कि एक सेल होता है जिसको जाइगोट कहते हैं। जाइगोट में डिवीजन होती है, रिपीटेड डिवीजन होती है, बार बार डिवीजन होती है, मल्टीपल डिवीजन होती है और वो सेल डिवीजन Mitosis होती है। एक सेल से दो सेल बनते हैं और दो से चार बनते हैं, चार से आठ बनते हैं और आठ सोलह में तब्दील होते हैं और सोलह बत्तीस में तब्दील हो जाते हैं। ये अमल चलता चला जाता है, चलता चला जाता है, यहाँ तक कि सैकड़ों, हज़ारों, अरबों, करोड़ों सेल्स बन जाते हैं और एम्ब्रियो एक वजूद में आता है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये टर्म समझ लीजिए, एम्ब्रियो किसी भी जानदार की इब्तदाई शक्ल को बोला जाता है और इस शेप में कोई भी जानदार एक मैच्योर होता है और उसके अंदर फर्दर चेंजेस आती हैं, तब्दीलियाँ आती हैं और उन चेंजेस से गुजर के मुकम्मल और मैच्योर जानदार में तब्दील होता है। एक सेल दो सेल में तब्दील हुआ देखें, और वो आगे फर्दर कई सेल्स में, वो फर्दर कई सेल्स में तब्दील हुआ और सेल डिफ्रेंशिएशन का अमल हुआ, एक इमेच्योर एम्ब्रियो बना और उससे एक नया जानदार वजूद में आया, ठीक है। ये जितना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का अमल है, नशोनुमा और बढ़ोतरी का अमल है, अफजाइश नस्ल का अमल है, इसमें Mitosis हमारी हेल्प करती है, ठीक है। स्टूडेंट्स, इसके बाद जो अगला फ़ायदा है वो Mitosis हमें हासिल होता है, वो ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का है, ठीक है। जहन में बिठा लीजिए कि रिप्रोडक्शन का अमल क्या होता है, वो अमल के जिससे गुजर के एक जानदार अपने जैसा नया जानदार बनाता है, एक सेल अपने जैसा नया सेल बनाता है, एक टिश्यू अपने जैसा नया टिश्यू बनाता है। रिप्रोडक्शन दो तरीके से होती है, एक को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला जाता है, दूसरी को ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला जाता है, ठीक है। ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन का ऐसा तरीक़ाकार है कि जिसके अंदर एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है, जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके मुकाबले में रिप्रोडक्शन का ऐसा तरीक़ाकार है जिसमें दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, यानी कि मेल पेरेंट भी और फीमेल पेरेंट भी। इनके आपस में फर्टिलाइजेशन होती है, इन दोनों का आपस में मिलाप होता है और उससे एक नया जानदार वजूद में आता है।
जबकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके बिल्कुल बरक्स है, जिसके अंदर दो नहीं बल्कि सिर्फ एक पेरेंट का किरदार होता है। स्टूडेंट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के नतीजे में एक ही पेरेंट से जो नए जानदार के बनने का अमल है उसमें Mitosis इन्वॉल्व होती है। यहाँ पर दो मिसालों से अपनी बात को मैं वाज़ेह करती हूँ। नंबर वन, हाइड्रा। ये एक एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, ये ऐसा जानदार है जो पानी के अंदर रहता है। इसके बॉडी में बडिंग के ज़रिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का अमल होता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से एक मुकम्मल नया हाइड्रा वजूद में आता है। इसमें दूसरे पेरेंट का कोई किरदार नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर देखें आप, हाइड्रा आपको शो हो रहा होगा, ये हाइड्रा की बॉडी है। हाइड्रा की बॉडी पे एक नई बड बनी, एक नया उभार बना, एक नई आउटग्रोथ बनी और इस आउटग्रोथ ने बढ़ते बढ़ते एक मुकम्मल नए जानदार की सूरत इख्तियार कर ली। इस अमल को बडिंग बोला जाता है, जिसके अंदर किसी जानदार के जिस्म पे एक उभार बनता है, एक उभरा हुआ हिस्सा बनता है, एक आउटग्रोथ बनती है और बढ़ते बढ़ते वो मेच्योर होकर एक मुकम्मल वैसा ही आइडेंटिकल नया जानदार बन जाता है। चलते हैं दूसरी मिसाल की तरफ, उसको समझने के लिए हम मूव करेंगे फर्दर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है वेजिटेटिव प्रोपगेशन। ये दो अल्फाज का मजमुआ है, समझ लीजिए। पौधों में दो तरह के पार्ट होते हैं, वेजिटेटिव पार्ट और रिप्रोडक्टिव पार्ट। वेजिटेटिव पार्ट पौधों के उन हिस्सों को बोला जाता है जो जड़ है, तना है, पना, पत्ता है, रूट, शूट और स्टेम और लीफ। जबकि रिप्रोडक्टिव पार्ट्स फ्लावर को बोला जाता है। ये दरअसल उन बॉडी पार्ट्स को कहा जाता है जो कि बॉडी बनाते हैं, जबकि रिप्रोडक्टिव पार्ट उन पार्ट्स को बोला जाता है जो कि नस्ल को आगे बढ़ाते हैं। पौधों के ऊपर फूल होते हैं, फूल फल में तब्दील होते हैं और फल के अंदर मौजूद बीज एक नए जानदार के अंदर तब्दील हो जाता है, जबकि उसको फेवरेबल कंडीशंस मिलती हैं। यहाँ पर स्क्रीन पे आपको एक डायग्राम शो हो रही होगी, इसे आप समझ सकते हैं, आपकी डेली लाइफ की एग्जांपल है। अगर आपने कोई गुलाब का फूल देखा हो, गुलाब के फूल की एक टहनी को काट दिया जाए और उसको मिट्टी में दबा दिया जाए और उसको पानी दिया जाए, उसकी खुराक का ख्याल रखा जाए, उसकी केयर की जाए, तो वो एक नया गुलाब का पौधा तैयार हो जाता है। इस अमल को कटिंग कहा जाता है। स्टूडेंट्स, कटिंग भी वेजिटेटिव प्रोपगेशन की एक एग्जाम्पल है, जिसमें फूल का कोई किरदार नहीं है, बीज का कोई किरदार नहीं है, बल्कि पौधे का एक वेजिटेटिव पार्ट लिया जो कि टहनी है, स्टेम है, उसको मिट्टी में दबा दिया, उससे एक नया पौधा बन गया। ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन के एक एग्जाम्पल है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। इससे जो नया पौधा बन रहा है उसमें सेल्स डिवाइड होते हैं और नया नए सेल्स बनते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है Significance के बारे में। हमने पढ़ा कि इसमें सिर्फ एडवांटेजेस शामिल नहीं होते, बल्कि इसमें एरर्स या फिर डिसएडवांटेजेस भी शामिल होते हैं। अब Mitosis की ख़राबी से कौन सी ख़राबी जन्म लेती है उसको हम देखते हैं, एरर्स इन Mitosis. हमारे जिस्म में होने वाला हर अमल जीन्स कंट्रोल करता है। जीन्स के अंदर वो इंफॉर्मेशन होती है जिनके मुताबिक प्रोटीन्स बनती है और प्रोटीन्स की बुनियाद पर हमारी बॉडी फंक्शंस परफॉर्म होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे जीन्स हर काम को कंट्रोल करती है, जीन Mitosis को भी कंट्रोल करती है, सेल डिवीजन को भी कंट्रोल करती है और साथ ही साथ अगर ऐसी जीन में कोई ख़राबी आ जाए जो सेल डिवीजन के टाइम को डिसाइड करती है, सेल डिवीजन के अमाउंट को डिसाइड करती है, तो सेल की डिवीजन अनकंट्रोल हो जाती है। एबनॉर्मली सेल डिवाइड करते हैं और बहुत बड़ी तादाद में ग्रो करना शुरू कर देते हैं। इस एरर को एरर इन Mitosis कहा जाता है। दूसरे अल्फाज में इनको ट्यूमर का नाम भी दिया जाता है। यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि ट्यूमर की दो टाइप्स हैं, वो कौन-कौन सी हैं? एक बिनाइन ट्यूमर और एक मैलिग्नेंट ट्यूमर। बिनाइन ट्यूमर ऐसे ट्यूमर को कहा जाता है कि जिसमें सेल तो मल्टीप्लाई होते हैं, एबनॉर्मली मल्टीप्लाई होते हैं, अनकंट्रोल्ड वे में मल्टीप्लाई होते हैं, लेकिन वो अपनी जगह तक लोकलाइज रहते हैं, एडजेसेंट सेल तक एक साथ जुड़े हुए सेल्स के आगे नहीं फैलते हैं। इसको हम बिनाइन ट्यूमर का नाम देते हैं। जबकि दूसरी टाइप है मैलिग्नेंट ट्यूमर। ये वो किस्म है जिसके अंदर, जिसको हम कैंसर भी बोलते हैं और इसको फैलाने वाले सेल कैंसरस सेल बोलते हैं। ठीक है, इसमें होता क्या है कि एबनॉर्मल Mitosis से नए सेल भी बनते हैं और वो एडजेसेंट सेल पे अटैच अटैक करके फैलना शुरू कर देते हैं और फैलते चले जाते हैं। और मैलिग्नेंट ट्यूमर की वजह से कैंसरस सेल के फैलने के अमल को मेटास्टेसिस का नाम दिया जाता है। कैंसरस सेल्स की फैलने की ये सलाहियत मैलिग्नेंसी कहलाती है। स्टूडेंट, ये आज का टॉपिक था। आज हमने जो चीज़ें पढ़ी उसे हम रिकॉल कर लेते हैं। हमने सबसे पहले Significance को स्टार्ट किया। Significance Of Mitosis में हमने एडवांटेजेस को डिस्कस किया। हमने डिस्कस किया कि Mitosis की वजह से क्रोमोसोम नंबर मेंटेन रहते हैं आने वाली जनरेशन में। क्रोमोसोम नंबर पेरेंट पेरेंट जितने ही रहते हैं नंबर में भी और कंपोजिशन में भी। स्टूडेंट्स, हमने डिस्कस किया कि सेल रिप्लेसमेंट का अमल भी Mitosis ही की वजह से होता है। पुराने सेल नकारा हो जाने वाले सेल, ख़त्म हो जाने वाले सेल, उनकी जगह नए सेल लेते हैं। वो सेल बनने का अमल भी Mitosis ही का की वजह से हो पाता है। हमने पढ़ा रीजनरेशन का अमल भी Mitosis की वजह से है। ये वो अमल है कि जिस अमल से गुजरकर कोई जानदार अपने जिस्म का खो जाने वाला हिस्सा दोबारा से बना लेता है। और हमने दो एग्जाम्पल से समझने की कोशिश की। हमने डिस्कस किया लिजर्ड की टेल, छिपकली की दुम दोबारा से रीजनरेट हो जाती है। हमने डिस्कस किया स्टारफिश का आर्म अगर कट जाए दोबारा से रीजनरेट हो जाता है। स्टूडेंट्स, इसके बाद हमने अगले फ़ायदे को समझने की कोशिश की। हमने डिस्कस किया एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का अमल भी Mitosis की वजह से होता है। ठीक है, ये ऐसा तरीक़ाकार है जिसमें एक पेरेंट से मज़ीद नए जानदार मौजूद में आते हैं। और हमने दो एग्जांपल से इसको समा समझा। हाइड्रा के अंदर बडिंग का अमल होता है जिसमें एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है और ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, इसके अंदर Mitosis का अमल होता है। दूसरी एग्जांपल थी वेजिटेटिव प्रोपगेशन की। ठीक है, प्लांट्स के अंदर वेजिटेटिव प्रोपगेशन का अमल होता है और उसकी एग्जांपल मैंने आपको रोज़ प्लांट की दी, गुलाब के पौधे की दी। एक टहनी को काट दिया जाए और दबा दिया जाए ज़मीन में, उसे एक नया पौधा बन जाएगा। ये भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, इसमें भी Mitosis इन्वॉल्व होती है। एक और फ़ायदा जो हमने डिस्कस किया वो ये था कि ग्रोथ का अमल, डेवलपमेंट का अमल, नशोनुमा का अमल उसमें भी Mitosis इन्वॉल्व होती है। एक सेल जो कि जाइगोट है उसमें डिवीजन होती है, रिपीटेड डिवीजन होती है और वो जाइगोट एम्ब्रियो में तब्दील होता है। एम्ब्रियो एक मेच्योर नया जानदार बनाता है। इस अमल में भी Mitosis हमें हेल्प करती है। और लास्ट में हमने एरर्स इन Mitosis को डिस्कस किया कि Mitosis में अगर एरर आ जाए, Mitosis को कंट्रोल करने वाली जीन में तब्दीली आ जाए जिसको म्यूटेशन बोला जाता है, तो Mitosis अनकंट्रोल हो जाती है। सेल डिवीजन अनकंट्रोल होने की वजह से एबनॉर्मल सेल बड़ी तादाद में मल्टीप्लाई करते हैं। इस अमल को ट्यूमर बोला जाता है। अगर ये ट्यूमर एक ही जगह पे रहे तो इसको बिनाइन ट्यूमर नाम दिया जाता है और अगर ये ट्यूमर फैलना शुरू कर दे, एडजेसेंट सेल पे अटैक करना शुरू कर दे, तो इसको मैलिग्नेंट ट्यूमर का नाम दिया जाता है। फैलने का अमल मेटास्टेसिस कहलाता है और फैलने की सलाहियत मैलिग्नेंसी कहलाती है। It's all about today's lecture. Thank you.